Hello guys, welcome back to exam focus. Finally sports का करंट अफेयर जुलाई मंथ का ENGLISH और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और जिनको सिर्फ स्पेशली ENGLISH में चाहिए तो प्लीज़ मुझे एक बार इन्फॉर्म कर दीजिएगा, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे वीडियो अपलोड करने को हैं। CURRENT AFFAIRS जो डिफेंस का है और स्पेस अफेयर्स का है उसको लेकर, और अवार्ड एंड ऑनर्स, और फिर इकोनॉमिक्स का पार्ट, साइंस एंड टेक का पार्ट, तो ये सब आने बाकी हैं। सो लेट मी नो अगर कंपल्शन होगा किसी को कि ENGLISH में सुनना ही है तो फिर मैं एक बनाऊंगा, else I will leave this sports section. तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पे। स्पोर्ट्स जुलाई का बहुत इंपॉर्टेंट है और आप सबको ज़रूर रिवाइज करना चाहिए हर एक एग्जाम के पहले जो भी आप आगे देंगे, क्योंकि यहाँ पर WIMBLEDON, FIFA से रिलेटेड, स्क्वैश से रिलेटेड बहुत सारे फेस्ट आपको इवेंट्स देखने को मिलेंगे। चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ, क्या है? Now world junior squash team championship winner, तो पहला विश्व के जूनियर स्क्वैश शिप चैंपियन विजेता कौन है? तो इजिप्ट ने अभी इंग्लैंड को हराया। तीन चार चीज़ें यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो ध्यान रखना है, वो सबसे पहले वेन्यू जो कि चेन्नई में हुआ था, इंडिया ही में ऑर्गेनाइज हुआ था, और दूसरा इजिप्ट ने हराया किसको? इंग्लैंड को, और इंडिया का रैंक ग्यारहवां था। खैर पूछा नहीं जाएगा, जहाँ तक जो होता है विजेता या फिर उप विजेता यानी कि रनर अप, उनके बारे में ज़्यादा पूछा जाता है ऐसे क्वेश्चंस में। थर्ड जो कंट्री थी वो थी चेक रिपब्लिक, और फोर्थ यूएसए जिन्हें ब्रॉन्ज मेडल मिला। ठीक है, अब चलते हैं आगे। आई मीन यूएसए फोर्थ नहीं था, यूएसए भी थर्ड पोजीशन पर था, कंबाइंड था दोनों का। Now country cricket curry festival organised in which country? कौन से देश में क्रिकेट करी त्योहार का आयोजन किया गया? तो क्रिकेट करी या सानो क्रिकेट करी भी इसको कहा जाता है। Sano that is S A N O, जो कि एक शहर है कहाँ का? तो जापान का। और जापान में ये ऑर्गेनाइज किया गया, क्यों किया गया? वहाँ पर अवेयरनेस बढ़ाने के लिए क्रिकेट को लेकर। तो जापान में क्रिकेट को लेकर अवेयरनेस बढ़ाया जा रहा है और एक फेस्टिवल की तरह इसको ऑर्गेनाइज किया गया जहाँ पर रिफ्रेशमेंट भी प्रोवाइड किया गया। Refreshment in the sense food, ठीक है। जो देश क्रिकेट खेलते हैं जैसे इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका, जो इस तरफ के एशियन कंट्रीज हैं, वहाँ का लोकल फूड ये जो सानो सानो फेस्टिवल था वहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया था और सारे जापानीज बच्चे ने इसका आनंद लिया। तो ये हुआ सानो सिटी ऑफ जापान। अब चलते हैं आगे। विनर ऑफ रशिया ओपन या रशियन ओपन, यहाँ पर एन होना चाहिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। बैडमिंटन ट्रॉफी, किसने रूसी ओपन, रूस ओपन बैडमिंटन ट्रॉफी जीता? तो सबसे पहले आपको वेन्यू याद रखना है। रशिया ओपन बैडमिंटन ट्रॉफी का जो वेन्यू था वो था व्लादिवोस्तोक और ये वही जगह है जहाँ से दुनिया की सबसे लंबी ट्रेन सेंट पीटर्सबर्ग टू व्लादिवोस्तोक चलती है। मतलब बिल्कुल ईस्ट ऑफ एशिया, यानी कि जो रशिया का ईस्ट पार्ट है टू द यूरेशिया पार्ट, मतलब जो यूरोप और एशिया का मिलन वाला पॉइंट है वहाँ तक। और व्लादिवोस्तोक में ये ऑर्गेनाइज हुआ था और सौरभ वर्मा ने ये जीता है, ठीक है, ये याद रखना है आपको। और इसके पहले सौरभ वर्मा ताइपाई मास्टर्स 2016 में उन्होंने जीता था, ताइपी मास्टर्स, ठीक, ताइवान। अब चलते हैं next, we have which country topped Asian junior wrestling championship. तो एशियन जूनियर कुश्ती चैंपियनशिप पर कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा या सबसे टॉप पे रहा? तो ये कंट्री है ईरान। ईरान ने टोटल 9 मेडल्स जीते थे और 189 पॉइंट्स ईरान को मिला था। इंडिया सेकंड रहा था, 8 मेडल मिला था इंडिया को, जिसमें से 2 गोल्ड और 3 सिल्वर इंडिया को प्राप्त हुआ था। और इंडिया का जो कुल पॉइंट था वो था 173। और वेन्यू कहाँ था? तो वेन्यू था इंडिया में ही, ठीक है। और सचिन राठी और दीपक पुनिया को गोल्ड मिला था, तो नाम अगर याद रखना है तो लिख सकते हैं सचिन राठी और दीपक पुनिया गोल्ड विनर रहे हैं, ठीक है। Now moving ahead, first ever Pakistani cricket player to score double century in ODIs. अब आपको यहाँ पर दो बातें याद रखनी है। एक तो फास्टेस्ट थाउजेंड रन गेटर, मतलब ओडीआई क्रिकेट में 1000 से ज्यादा रन बनाने वाले सबसे तेज खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो बन गए हैं पाकिस्तान के फखर जमान, ठीक है, ये जमान, फखर जमान सबसे फास्टेस्ट 1000 रन बनाए। इसके पहले 17 इनिंग्स में उन्होंने 980 रन बनाया था, ये उनका 18वां इनिंग था जिसमें उन्होंने दोहरा शतक ही जड़ दिया। और ऐसा करने वाले ये दुनिया के छठे बल्लेबाज बन गए हैं। हालांकि रोहित शर्मा ने 3 बार किया है तो उसको मैं एक गिन रहा हूँ, ठीक है। 2 बार मैं खिलाड़ी के रूप में बात कर रहा हूँ तो 6 खिलाड़ी, 5 खिलाड़ी इनसे पहले कर चुके हैं, सचिन, फिर रोहित शर्मा, सहवाग, ठीक है, एल्स क्रिस गेल। तो अब छठे खिलाड़ी हैं फखर जमान। और वेन्यू कहाँ था ये? तो ये था बुलावायो, जो कि जिम्बाब्वे के साथ अभी जो चल रहा है मैच पाकिस्तान का, उसमें इन्होंने किया है, ठीक है। अब चलते हैं आगे, और ये इनका एटीन्थ मैच था, तो काफ़ी बड़ी उपलब्धि है। नाउ यू अंडर 23, मतलब under 23 women hockey tournament के रिजल्ट्स, आई मीन ये क्वेश्चन रिजल्ट नहीं है, I mean to say India ने इस समय तक बेल्जियम को हटाया था, ये क्वेश्चन वहीं का वहीं रह गया। उसके बाद कनाडा से होना था मैच, तो इस क्वेश्चन के बारे में मैं आपसे बाद में डिस्कस करूँगा, या एक आप काम कर सकते हैं कि नेट पे इस क्वेश्चन को ज़रा सर्च कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन उस समय का बनाया हुआ था और ये वैसा का वैसा ही रह गया। तो कनाडा के साथ इंडिया का मैच होना था और मैंने भी अपडेट नहीं किया उस चीज़ को। तो चलिए इस क्वेश्चन को ज़रा आप एक बार रीचेक कर लेना। मैं चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और नहीं होगा तो मैं कमेंट बॉक्स में बता दूंगा अगर जिनको देखना होगा, या फिर जो माई एग्जाम नोट्स ब्लॉग है मेरा उस पर मैं अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो वहाँ से आप जाके देख सकते हैं जब आप नोट्स रिवाइज करेंगे। Now the venue of FIFA World Cup senior women 2019 world cup, ठीक है, मतलब 2019 में वरिष्ठ महिला विश्व कप FIFA करवाएगा और वो कहाँ खेला जाएगा, तो वेन्यू है फ्रांस, तो ये आपको ध्यान रखना है। Okay, now who won gold medal at Sotteville athletics meet? तो सॉटविले एथलेटिक मीट में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी का नाम बताना है। तो इंडिया के जैवलिन थ्रोअर नीरज चोपड़ा ने ये काम किया है और उन्होंने गोल्ड मेडल जीता। और आपको बता दूं 85.17 मीटर लंबा उन्होंने जैवलिन थ्रो किया। हालांकि अभी कॉमनवेल्थ गेम्स जो हुआ था गोल्ड कोस्ट सिटी में, वहां पर इन्होंने 86.47 मीटर्स फेंका था, जिसमें इन्होंने गोल्ड जीता था। यहाँ पर इन्होंने कितना फेंका, 85.17, स्टिल वॉज क्वालिफाइड, या फिर कह सकते हैं कि गोल्ड मेडल जीतने के लिए काफ़ी था ये। और इन्होंने किसको हराया, तो लंदन ओलंपिक्स में जो गोल्ड मेडलिस्ट थे कैसॉन वालकॉट, उनको इन्होंने हराया है। तो अब ये इंडिया को एशियन गेम्स 2018 में भी रिप्रेजेंट करने वाले हैं। इसी के साथ moving ahead, in ISSF Junior World Cup 2018 which country topped the medal tally? तो मेडल टैली को किस कंट्री ने टॉप किया है ISSF में? तो इंडिया सबसे ऊपर रहा है और इंडिया के बाद जो कंट्री थी वो है चाइना। और आपको ये बता दूं कि ये जो वेन्यू था ये था सूल, जो कि जर्मनी में है। और यहाँ पर बताने वाली और क्या बात है, इटली इसके बाद था, चेक रिपब्लिक उसके बाद था। तो खैर ये इतना जानने वाला बात नहीं है, बस आपको लोकेशन याद रखना है कहाँ था सूल, और इंडिया ISSF में टॉपर रहा था। और आपको ये भी बता दूं कि मनु भाकर भी गोल्ड मेडल जीती हैं इसमें। वैसे तो कई कई सारे जीते हैं, आपको एक बार लिस्ट चेक कर लेना चाहिए। मैं यहाँ पर अपलोड नहीं किया, कोशिश करूँगा कि मैं एग्जाम नोट्स पे आपको ये प्रोवाइड कर दूँ। Now hockey champions trophy 2018 has been won by, अब ऑस्ट्रेलिया ने फिर से इंडिया को हरा दिया है इस बार, और ब्रेडा नीदरलैंड्स में ये ऑर्गेनाइज किया गया था और सैंतीसवां एडिशन था ये, मतलब thirty seventh edition of hockey champions trophy. और डिफेंडिंग चैंपियन भी ऑस्ट्रेलिया ही था, पिछले बार भी ऑस्ट्रेलिया जीता था और फिर पेनाल्टी शूट आउट में मतलब वन वन था, फिर ऑस्ट्रेलिया पेनाल्टी शूट आउट में इस बार जीत गया, ठीक है। और पंद्रहवां चैंपियंस ट्रॉफी है ऑस्ट्रेलिया का ये, और इंडिया उसके बाद रहा। तो चलते हैं अब नेक्स्ट।
The winner of Malaysia Open badminton single title, तो बैडमिंटन एकल खिताब या सिंगल्स टाइटल में किस, किसने जीता, तो आपके सामने नाम है ली चोंग वेई, मलेशिया के हैं और इस बार उनका ट्वेल्थ विन था ये। इसको पेरोडुआ मलेशिया मास्टर्स भी कहते हैं और वेन्यू जो था इस बार का ऑब्वियसली मलेशियन मास्टर्स है तो वहीं पर होगा। और एक तो ये मैंने आपको बताया मेंस कैटेगरी में, और अगर विमेंस कैटेगरी में आपको बताऊं तो ताई टी ए आई नाम ज़रा टिपिकल होता है ऐसा प्रोनाउंस करना, जू इंग, ताई जू वाई I N G, ठीक है, और ताइवान की हैं। उन्होंने बिंगजायो को हराया जो कि चाइना की हैं। और अपने किदाम्बी श्रीकांत और पीवी सिंधु सेमीफाइनल्स में ही उनका पत्ता साफ हो गया था, मतलब वो डिस्क्वालीफाई हो गए थे। अब ICC hall, hall of fame fifth Indian to be inducted in it is, तो कौन है आईसीसी हॉल ऑफ फेम में इंडक्ट होने वाले पांचवें इंडियन खिलाड़ी? सबसे पहले बिशन सिंह बेदी, मैं यहाँ पे लिस्ट दे चुका हूँ, 2009 में हुए थे, और कपिल देव उसके बाद 2009 में, सुनील गावस्कर भी 2009 में, अनिल कुंबले 15 में, और इस साल राहुल द्रविड़। तो राहुल द्रविड़ इस बार हॉल ऑफ फेम में आ चुके हैं। ओके गाइस, बात करते हैं अब ISSF junior world cup 2018 की मेडल लिस्ट में कौन सी कंट्री टॉप करी है, तो आपको ध्यान रखना है सबसे ऊपर इंडिया रही विथ 26 मेडल। इंडिया ने 26 मेडल जीतकर सबसे ऊपर अपना नाम रखा, जिसमें गोल्ड 6 था। अब सेकंड कंट्री जो इंडिया को फॉलो की वो 21 मेडल के साथ चाइना की, जिसने एक, जो है गोल्ड जीता था, रेस्ट ब्रॉन्ज सिल्वर में रही। फिर इटाली और फिर चेक रिपब्लिक। तो वो उतना जाना ज़रूरी नहीं है, पहला दूसरा is more than sufficient. Venue जाना ज़रूरी है, सूल जर्मनी में हुआ था ISSF junior world cup, तो याद रखिएगा, जिसमें अपनी मनु भाकर जो है उन्होंने गोल्ड मेडल भी जीता ten, ten metre air pistol में। अब नेक्स्ट चलते हैं, तो याद रखने वाली बात, सूल जगह है एस यू एच एल और वेन्यू है ये मतलब, और इंडिया ने सबसे आगे या टॉप पोजीशन पे रही एंड उसके बाद चाइना रही। तो hockey champions trophy 2018 has been won by, तो हॉकी चैंपियन ट्रॉफी 2018 किसने जीता? वंस अगेन ऑस्ट्रेलिया ने पंद्रहवीं, पंद्रहवीं बार ये जीत हासिल करी है चैंपियंस ट्रॉफी में। मतलब टोटल अभी तक 37 एडिशन हो चुके हैं और 15 बार उसमें से ऑस्ट्रेलिया ही जीता है। इस बार का वेन्यू था ब्रेडा नीदरलैंड्स में। हालांकि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का जो पॉइंट टेबल था 1-1 था, बराबर था, लेकिन पेनाल्टी शूटआउट में ऑस्ट्रेलिया ने जीत हासिल की, ठीक है। और ये हुआ था कहाँ? नीदरलैंड में, जहाँ के प्राइम मिनिस्टर अभी मार्क रूटे हैं, आर यू टी टी ई। अब चलते हैं नेक्स्ट।
Now the winner of Malaysian Open badminton singles title. Malaysia Open obviously ये मलेशिया में होता है, इसका वेन्यू तो पहले आ, पता ही चल जाएगा सबको, बट पेरोडुआ मलेशिया मास्टर्स भी इसको कहते हैं, इसके दूस, उसका दूसरा नाम है। और इसमें सिंगल्स टाइटल मेंस कैटेगरी में जीता ली चोंग वी ने, जो कि मलेशिया से बिलोंग करते हैं, और ये उनका बारहवां जीत था, ट्वेल्थ। और वेन्यू कहाँ था? कुआलालंपुर, ठीक है, एग्जैक्ट अगर मैं बताऊं कुआलालंपुर में। और इन्होंने किसको हराया? तो जापान के केंटो मोमे, मोमोटा, आई मीन इसको मैं लिख ही देता हूँ, एम ओ एम मोमोटा, ठीक है, और केंटो मोमोटा को हराया। और अगर वहीं फीमेल कैटेगरी में बात करें, लेडीज़ कैटेगरी में Tai Tzu Ying, T A I T Z U Y I N G, Tai Tzu Ying ने हराया, जो कि ये ताइवान की हैं, बिंग जायो को, जो कि चाइना की हैं, ठीक है, तो नाम याद रखिएगा सिर्फ। नाउ अगेन मूविंग अहेड, अब हम बात करेंगे क्रिकेट हॉल ऑफ फेम की पांचवा इंडियन जिसको इंडक्ट किया गया इसमें कौन है वो। तो इसके पहले जो चार लोग इंडक्ट किए गए थे वो थे बिशन सिंह बेदी, कपिल देव, सुनील गावस्कर और अनिल कुंबले, विथ ईयर्स यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। इस बार राहुल द्रविड़ को इंडक्ट किया गया एज अ इंडियन। इसके अलावा भी दो लोगों को किया गया, एक तो रिकी पॉन्टिंग को और जो दूसरे हैं वो है इंग्लैंड के wicket keeper batsman Claire Taylor, C L A I R E Taylor, T A Y L O R, ठीक है। और ये जो पूरा एडिशन था, I mean fifth hall of fame था, ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज हुआ था? तो ये हुआ था आयरलैंड में, आयरलैंड के कैपिटल डबलिन में, D U B L I N. I hope this will be clear. तो moving ahead, I A A F world under twenty championship, तो अब इसके बारे में मुझे बहुत ज़्यादा डिस्कस करने की नहीं ज़रूरत है, क्योंकि सबको पता होगा, काफ़ी न्यूज़ फ्लैश हुआ है इस महीने हिमा दास को लेकर, जो कि असम से हैं, जिन्होंने हिस्ट्री क्रिएट कर दिया और इंडिया के लिए पहली बार इंटरनेशनल एथलेटिक्स गेम्स 400 मीटर रेस की कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता है, और बहुत बड़ी बात है ये। और ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज हुआ? तो टेम्पेरे फिनलैंड में ऑर्गेनाइज हुआ। ऑब्वियसली वेन्यू जाना ज़रूरी है। किसी का तो कमेंट आया था मुझे कि सर प्लीज़ वेन्यू भी मेंशन कर दिया कीजिए हर गेम का, और ये अच्छा मूव था, इसलिए मैं इस बार हर गेम का वेन्यू स्पेशली इंक्लूड करा है मैंने। और 51.46 सेकेंड में इन्होंने ये काम किया है। और अब इंडिया को ये कॉमनवेल्थ गेम्स, आ, मतलब जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुआ था उसमें ये इनका जो टाइमिंग था वो था 51.32 सेकेंड, और उसमें वो सिक्स्थ रही थी।
Now which country begged, I think it is begged और बेग्ड, ये भीख मांगने वाला बेग्ड हो गया, ठीक है। तो which country bagged most number of medals in Asia Cup archery tournament? तो एशिया कप आर्चरी टूर्नामेंट जो हुआ था वो तो पहले आपको बता दूं ताइपे में, ताइवान में ऑर्गेनाइज किया था और कोरिया 14 मेडल्स के साथ टॉप किया जिसमें उसके पास 8 गोल्ड मेडल आए थे, ये बड़ी चीज़ है, ठीक है। सेकंड पोजीशन, पोजीशन पे रहा ताइवान जहां पर ये होस्ट हुआ था और 5 मेडल आए थे जिसमें 2 गोल्ड थे। और उसके बाद इंडिया और ईरान को ज्वाइंटली थर्ड रैंक मिला। तो इंपॉर्टेंट बात है कि इंडिया कहाँ पर स्टैंड करता है, कहाँ पर, तो आर्चरी टूर्नामेंट एशिया कप में। तो इंडिया और ईरान को ज्वाइंटली थर्ड रैंक मिला और 3 सिल्वर 1 ब्रॉन्ज इंडिया ने जीता था। तो बस इतना बात तो आपको पहले ध्यान रखना पड़ेगा। अब हम चलते हैं the Indian gymnast who secured gold in gymnastic world cup. अब आपको पता होगा कि इंजरी के बाद ये खिलाड़ी, मतलब रियो ओलंपिक्स हुआ था उसके बाद इंजरी हुई थी इनकी, 2 साल तक ये ठीक से मतलब अपने आप को रिकवर नहीं कर पाई और आते के साथ दीपा कर्माकर ने गोल्ड सिक्योर किया कहाँ पर, तो जिम्नास्ट वर्ल्ड कप में। और इसका जो वेन्यू था वो था मर्सिन टर्की में। इस अगर आपको स्पेसिफिकली यहाँ पर बता दूँ तो M E R S I N जो कि टर्की में है। और इसकी करेंसी अगर कोई पूछ ले कभी तो क्या है, टर्की करेंसी है लीरा। तो अब चलते हैं नेक्स्ट, तबलिशी, ताबिलिशी ग्रैंड प्री, ठीक है मैं सही प्रोनाउंस किया हो। तबलिशी ग्रैंड प्री कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया, तो ये तो तबलिशी जॉर्जिया में जो कि अजरबैजान के ऊपर में है, मतलब आप सेंट्रल इंडिया वर्ल्ड का जो सेंट्रल एशिया का मैप देखेंगे तो वहाँ पर आपको मिलेगा, टर्की और अजरबैजान के थोड़े ऊपर में तिरछे डायगनली, तो उस जगह पर है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली बजरंग पुनिया और दीपक पुनिया ने यहाँ पर फतह किया या फिर आप कह सकते हैं गोल्ड मेडल जीता, ठीक है, 65 केजी कैटेगरी और 86 कैटी, 86 केजी कैटेगरी के अंदर। और WIMBLEDON title 2018 most important news में से एक है ये जुलाई महीने का, और ये 132वां एडिशन था। कहाँ पर ऑर्गेनाइज हुआ तो लंदन में हुआ। वैसे तो मैं WIMBLEDON और चारों जितने इंपॉर्टेंट चारों टाइटल्स हैं उसके बारे में कई बार डिस्कस किया हूँ, कब से ऑर्गेनाइज किया गया स्टैटिक gk के पार्ट में, तो वो मैं नहीं बता रहा हूँ यहाँ पर। विनर्स के बारे में बात करेंगे। मेंस कैटेगरी में नोवाक जोकोविक जो कि सर्बिया से बिलोंग करते हैं और उनको आ, मतलब उन्होंने जीता है, और रनर अप रहे केविन एंडरसन जो कि साउथ अफ्रीका से हैं।
तो वुमेन्स कैटेगरी में एंजेलिक कर्बर जो कि जर्मनी से बिलोंग करती हैं, उन्होंने जीता इस बार का WIMBLEDON. आपको बता दूं WIMBLEDON दुनिया का सबसे पुराना टेनिस टूर्नामेंट है और एंजेलिक कर्बर का ये थर्ड ग्रैंड स्लैम टाइटल था। इसके पहले 2016 में उन्होंने ऑस्ट्रेलियन और यूएस ओपन भी जीता था। और रनर अप रही सेरेना विलियम्स जो कि यूएसए से बिलोंग करती हैं। वेन्यू वंस अगेन एक ही जगह पर था, London. Now all about FIFA 2018, एक तो वीडियो हमने पहले से डिस्कस कर रखा है बट दो तीन पॉइंट वहां पर मिस हो गया था। एक तो इसका जो मैस्कट था, था उसको लेकर, सॉन्ग को लेकर, तो ये सब। और अभी एक इंपॉर्टेंट NEWS आया है कि सबसे कॉस्टली फुटबॉल प्लेयर अभी गोलकीपर कौन बने, तो इन सब चीज़ों को लेकर थोड़ा सा मैं ब्रीफ अप कर दूंगा यहाँ पर। तो आपको पता ही है कि ट्वेंटी फर्स्ट वर्ल्ड कप था, पहली बार रशिया में ऑर्गेनाइज हुआ और होस्ट कंट्रीज पर ऑब्वियसली रशिया ही थी। और जो पहला और आखिरी मैच खेला गया था लुजनिकी स्टेडियम में, और आई मीन फाइनल और स्टार्टिंग मैच। उसके बाद आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि फ्रांस और क्रोएशिया के बीच में मैच हुआ था, फोर टू से फ्रांस जीती थी इस बार का फाइनल। अब कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स, और ये है जाबीवाका, मैं इसके बारे में आगे बात करूंगा। तो मैस्कॉट 2018 FIFA WORLD CUP का क्या है था, तो जाबीवाका, और इसको एकातेरिना बोचारोवा ने डिज़ाइन किया था। ऑनलाइन वोटिंग के थ्रू ये हुआ था रशिया में, और इस डिज़ाइन को सेलेक्ट किया गया था, ठीक है, as a theme, as a mascot of this world cup. और दूसरी बात, आपको ऑफिशियल सॉन्ग यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए जो मैंने डिस्कस नहीं किया था इसके पहले, और लिव इट अप जो विल स्मिथ के द्वारा और निकी जेम और एरा एतरफी ने डिज़ाइन किया, आई मीन इसको बनाया था लिव इट अप को, ऑफिशियल सॉन्ग जो था FIFA का इस बार का उसको। तो golden boot award, golden ball award, इन सब पे डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा। Golden boot award Harry can Kane को मिला जो कि इंग्लैंड के थे, सबसे ज़्यादा गोल, छः गोल उन्होंने स्कोर करा था सात मैचेस में। और इंग्लैंड के ये दूसरे प्लेयर ऑब्वियसली मैंने डिस्कस किया था कि बन गए हैं गोल्डन बूट जीतने वाले, लिनकर, गैरी लिनकर के बाद 1986 में उन्होंने किया था। और सेकंड पॉइंट यहाँ पर, आई मीन नेक्स्ट पॉइंट जो ध्यान रखना है वो है golden ball award Luka Modric. अच्छा, वो पुराना वाला वीडियो जो FIFA पे मैंने डाला था वहाँ पे मॉड्रिक हो गया था, ठीक है, तो मॉड्रिक है एक्चुअल नेम, जो कि क्रोएशिया से हैं। और इनके बारे में मैं पढ़ रहा था, एक साधारण व्यक्ति की असाधारण यात्रा, आ, मतलब बहुत ज़्यादा ये मतलब डिप्रेस्ड क्लास से उठ कर आए, मतलब वॉर जोन जैसा एरिया से, और बहुत गरीबी देखकर, एंड देन इतना ज़बरदस्त उन्होंने बदलाव लाया। चलते हैं आगे। तो इस तरह के स्टोरीज से मोटिवेटेड रहना चाहिए हमेशा। लूका मॉड्रिक जो कि क्रोएशिया से बिलोंग करते हैं, उनको गोल्डन बॉल का अवार्ड दिया गया है, ठीक है।
थर्ड यंगेस्ट प्लेयर अवार्ड आपको याद रखना होगा, फ्रांस के कैलियन एम्बापे को मिला और at the age of 19 Kylian Mbappe को मिला, आई फ्रांस से बिलोंग करते हैं। अब चलते हैं आगे और बात करते हैं world cup goal of the tournament. ये लेट में आया तो ये अभी रिसेंट NEWS है। पवार्ड बेंजामिन जो कि फ्रांस के हैं, सेकंड जो आप इमेज देख रहे हैं, और अर्जेंटीना के अगेंस्ट जो उन्होंने गोल दागा था उस इसलिए उनको golden I mean world cup goal tournament award दिया गया। और अब चलते हैं गोल्डन ग्लोब अवार्ड की तरफ, तो ऑब्वियसली ये गोलकीपर को दिया जाता है, थाइबोट कर्टियस जो कि बेल्जियम के हैं उनको दिया गया। तो ये सब नाम इम्पॉर्टेंट है जो ध्यान रखना चाहिए आप सभी को। अब आगे हमारे पास है Japan unveiled the name of its mascot for Tokyo 2020 Olympics. तो जापान ने 2020 के ओलंपिक के लिए जो मैस्कॉट लॉन्च किया था उसका नाम है मिराई तोवा, जिसका मतलब होता है इटर्नल फ्यूचर, ठीक है, जिसको ENGLISH में अगर हम प्रोनाउंस करें, ठीक है। और एक और बात यहाँ पर, पैरा ओलंपिक्स जो होगा उसके लिए S O M E I T Y यहाँ पर लिखा भी है सुमाइती, ठीक है, जिसका मतलब हो, आ, मतलब होता है माइटी, बहुत बड़ा, ठीक है। और 2020 में शायद ये जुलाई के मंथ में होने वाला है, जुलाई 24 से अगस्त 9 के बीच में, और पैरालंपिक्स जस्ट उसके बाद होगा 25 अगस्त से 6 सितंबर के बीच में। तो नाम मिराई तोवा और सुमाइती आपको ध्यान रखना है। Now, which athlete has recently set a new national record in 400 meter race? Mohammad Anas Ahia ने ये रिकॉर्ड अपने नाम किया है और उन्होंने खुद अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा है। और ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया था? तो केन नोवे हो चीज चेक रिपब्लिक में ये ऑर्गेनाइज हुआ था। करीब 45.24 में, तो 45.24 इनको सेकंड्स लगा था और प्रीवियस इनका था 45.31, जो कि गोल्ड को, कोस्ट में हुआ था कॉमनवेल्थ गेम्स के अलोंग, ठीक है। Sports Authority of India selected dash students under Khelo scheme. तो खेलो स्कीम के तहत स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी कि खेल भारत के खेल प्राधिकरण ने कितने बच्चों को चयनित किया है? तो 734, 734 ऑल अक्रॉस द कंट्री, ठीक है। इसके तहत खेलो इंडिया के तहत स्कॉलरशिप प्रदान की जाएगी बच्चों को, ठीक है, जिनमें उस तरीके का टैलेंट होगा, टैलेंट को आइडेंटिफाई करके डेवलप किया जाएगा। स्टाइपेंड भी दिया जाएगा 1.2 लाख का, ठीक है। आई मीन ये जेफ बेजोस भाई साहब यहाँ पर कहाँ से आ गए, ये तो पता नहीं कहाँ से ये आ गया। तो 1.2 लाख एज अ पॉकेट एक्सपेंस दिया जाएगा और ऐसा स्पोर्ट्स मिनिस्टर राज्यवर्धन सिंह राठौर ने बयान किया या बोला। तो थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन यहाँ पर है छोटा सा, चाहे तो पढ़ सकते हैं क्या सरकार ने किया है इस योजना के तहत।
तो Union sports minister has announced doubling of pension for Olympic medal winners. तो ओलंपिक मेडल विनर्स के लिए जो केंद्र सरकार है, खेल मंत्रालय है, उसने पेंशन को डबल कर दिया है, यानी कि अब जो पेंशन मिलेगी वो मिलेगी बीस हजार रुपए। और किसके लिए किया गया है? तो जो ओलंपिक में पहले से गोल्ड मेडल जीत कर आए हैं उनके लिए। लेकिन यहाँ पर आपको और भी कुछ बात ध्यान रखना पड़ेगा। 580 से ज़्यादा खिलाड़ियों को भारत सरकार खेल, खेल मंत्रालय पेंशन प्रोवाइड करती है under pension to meritorious sports person. और इस सिर्फ ना सिर्फ बीस हज़ार, जो लोग जैसे कि एशियन गेम्स होते हैं या वर्ल्ड चैंपियनशिप होती हैं उसमें जो गोल्ड मेडल जीतते हैं उनको सोलह हज़ार प्रदान किया जाएगा एज अ पेंशन। और उसके भी नीचे अगर आते हैं तो सिल्वर ब्रॉन्ज मेडल अगर कोई जीतता है ओलंपिक्स गेम, ओलंपिक्स में या एशियन गेम्स में, उनको चौदह हज़ार रुपये प्रदान किया जाएगा। ऐसा राज्यवर्धन सिंह राठौर ने अपने बयान में कहा था। अब आगे बढ़ते हैं, क्या है नेक्स्ट? जर्मन ग्रैंड प्री के बारे में बात करेंगे। देखिए लुइस हैमिल्टन मर्सिडीज के खिलाड़ी हैं और आई मीन खिलाड़ी नहीं, रेसर है, और वो जीते इस बार का जर्मन ग्रैंड प्री। इसका जो वेन्यू था वो जर्मनी में ही था और होकेनहेमरिंग ट्रैक शायद उसको कहते हैं, तो वहाँ पर ये ऑर्गेनाइज किया गया था। दूसरी बात, सेकंड पर कौन है ये भी याद रखना है, मर्सिडीज के ही ड्राइवर वेल्टेरी बैटलस, आई मीन मैं नाम लिख देता हूँ एक बार, शायद आपको कंफ्यूजन आपका दूर हो जाए। वेल्टेरी, double T E R I B O T L S, ठीक है। और तीसरे नंबर पे हैं किमी रायकोनेन जो कि फरारी के ड्राइवर हैं। तो ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर। F I A formula three European championship winner कौन है? तो एफ आई ए फार्मूला तीन यूरोपीय चैंपियनशिप के विजेता हैं इस बार के चेन्नई के, I am sorry Mumbai के जेहान दारूवाला। और ये जो वेन्यू था ये बेल्जियम में ऑर्गेनाइज किया गया। और दूसरी बात ये कि इन्होंने जो सेकंड पोजीशन पे है, मतलब जिसको हराया, न्यूजीलैंड के मार्कस आर्मस्ट्रॉन्ग उनका नाम है। ओके, या ओ ओ नो ठीक है। तो cricket international player of the year award किसको मिला? तो ऑलरेडी ये क्वेश्चन डिस्कस्ड है क्योंकि अनाउंस तो पहले ही हो चुका था, विराट कोहली को ये दिया जाना था क्योंकि इनका जो 2017-18 वाला सेशन था उसमें ग्यारह सौ, ग्यारह सौ इक्यासी रन मारा था उन्होंने और 19 मैचेस में विद एन एवरेज ऑफ 65 से भी ज़्यादा इनकी एवरेज थी। तो 400 फोर हाफ सेंचुरीज इसमें इंक्लूडेड था। अब आगे चलते हैं, तो ये NEWS पहले से हमें पता है। Satyarup Siddhant came second Indian to scale world highest volcano, ये इंपॉर्टेंट NEWS है। और माउंट ओजस डेल सेरादो जो कि 6893 मीटर्स की हाइट पर है और अर्जेंटीना चिली के बॉर्डर के पास ये पड़ता है और कहते हैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिपॉजिट्स है साल्ट की और एक्टिव वैल्केनो भी है और उसको स्केल कर लेना बहुत बड़ी बात है। लेकिन ये सेकंड है। फर्स्ट की अगर पूछी जाए, पूछा जाए कि फर्स्ट इंडियन कौन है तो मल्ली मस्तन बाबू। मैं लिख देता हूँ M A double L I M A S T A N Babu. और ये कहाँ से आ जा रहा है? ये पिछले क्वेश्चन वाला सारा वापस से आ जा रहा है। तो नेक्स्ट वी हैव, देखिए यहाँ पर दो तीन NEWS मुझे लगता है और डिस्कस कर देना क्योंकि मैं स्लाइड बना नहीं पाया। सबसे पहला कि जो ब्राज़ील के 25 वर्षीय फुटबॉलर हैं जिनका नाम है एलिसन बेकर, वो दुनिया के सबसे महंगे गोलकीपर बन गए हैं। और इनका जो कुल मतलब जितना पैसा इन्होंने करार किया जितने रुपए में, वो है 582 करोड़ रुपीस इंडियन करेंसी में अगर बात करें तो। दूसरा NEWS ये था कि भारत के लक्ष्य सेन जो है थाईलैंड के कुनालावुत वित्ती दर्शन को हराकर एशियाई जूनियर BADMINTON चैंपियनशिप उन्होंने जीत लिया है। और ये सब कुछ ऐसे NEWS हैं जो मैं जिसका नोट्स बना नहीं पाया। और भा, युवा भारतीय shuttler Kuhu Garg Lagos international badminton में उन्होंने स्वर्ण मेडल जीता है, ठीक है, कुहू गर्ग ने। तो ये तीन चार बातें आपको ध्यान रखनी थी। तो थैंक यू गाइज, ये वीडियो यहीं पर एंड करते हैं, काफ़ी लंबा हो गया है स्पोर्ट्स का सेक्शन इस बार। और नेक्स्ट वीडियो में खुद आ, मैं फिर से मिलूंगा। और ये जो आपका आपका डिमांड है science and technology space affairs को लेकर एक और वीडियो जल्दी से पोस्ट करना, तो मैं उसी में लगा हुआ हूँ। होप सो बहुत जल्द पोस्ट करूँगा। So thank you very much for watching this video, keep watching exam focus.